आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के बारे में। इस योजना के अंदर छात्रों को चार लाख रुपए तक का लोन, यानी ज़्यादा से ज़्यादा चार लाख और उससे कम का अगर लोन लेना चाहें तो छात्र ले सकते हैं और बिना ब्याज ये लोन छात्रों को मिलता है। तो किस तरीके से लोन के लिए अप्लाई करते हैं, किस तरीके से छात्र स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड बना सकते हैं ऑनलाइन अपने मोबाइल के ज़रिए, इस वीडियो में आपको आवेदन करके दिखाएंगे किस तरीके से आपको आवेदन करना होगा, किस तरीके से पोर्टल को रजिस्ट्रेशन करना होगा और किस तरीके से अप्लाई करना होगा। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिए ताकि सही जानकारी आप तक पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आपको बता दें, अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले और सरकारी योजनाओं की जानकारी आप तक पहुंचते रहे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आना है। उस लिंक पे आने के बाद में आपको इस बिहार की Official Website पे आना है स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड बनाने के लिए। इस वेबसाइट पे आने के बाद में सबसे पहले यहाँ पे आपको नो एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा। राइट साइड में ऊपर रेड जो बार है उसमें यहाँ पे लॉगिन लॉगिन हेयर के ऊपर आपको एक नो एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने एक फॉर्म आएगा, यानी सबसे पहले इस पोर्टल को रजिस्टर करना होगा। उसके बाद में हमें एक आईडी पासवर्ड मिलेंगे, उसके ज़रिए हम इसे लॉगिन करेंगे। उसके बाद में स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम दर्ज करना है, उसके बाद में last name, mobile number, email ID और जो आपके ईमेल या मोबाइल पे जो ओटीपी जाएगी वो यहाँ पे आपको ओटीपी दर्ज करके सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। अब आपके सामने इस तरीके का पेज आएगा जिसमें लिखा हुआ है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद आपके ईमेल पर और मोबाइल पे एक पासवर्ड और आईडी जाएगी, वो आईडी और पासवर्ड से आपको इस पोर्टल को लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है गो टू होम पेज, आपको इस पर क्लिक कर देना और आप इस पोर्टल के होम पेज पे आ जाएंगे। और साइड बार में जो लॉगिन हेयर का जो आपको लोगो दिख रहा है, तो साइड बार में वहाँ पे आपको जो आईडी और जो पासवर्ड मिले हैं वो दर्ज करने हैं। दर्ज करने के बाद में नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कैप्चा कोड है वो दर्ज करने हैं और यहाँ पे लॉगिन पे आपको क्लिक कर देना है। अब सबसे पहले आपको अपने पासवर्ड चेंज करने होंगे, यानी जो आपको पासवर्ड मिले थे वो सबसे पहले आपको पासवर्ड डालने हैं। उसके बाद में जो आप खुद स्वयं अपने पासवर्ड बनाना चाहते हैं, जो आपको आसान लगते हैं, वो पासवर्ड दो बार यहाँ पे आपको डालने होंगे। डालने के बाद में यहाँ पे आपको नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है, यानी आप अपने नए पासवर्ड बनाएंगे यहाँ पे। इसके बाद में एक नया पेज खुलेगा जिसमें यहाँ पे लिखा होगा कि आपके पासवर्ड है वो चेंज हो चुके हैं, यानी रीसेट हो चुके हैं। इसके बाद में यहाँ पे आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपके पासवर्ड रीसेट होने के बाद में आपको दोबारा से इसी पोर्टल को लॉगिन करना है, यानी आपके पासवर्ड चेंज हो गए। ये पासवर्ड इसलिए चेंज करवाए जाते हैं ताकि आप अपनी मर्जी के हिसाब से अपने पासवर्ड बना सकते हैं। तो अब दोबारा से होम पेज पे जाना है। होम पेज पे आने के बाद में यहाँ पे दोबारा वही आईडी और जो आपने नए पासवर्ड बनाए हैं वो पासवर्ड दर्ज करना है और कैप्चा दर्ज करना है। उसके बाद में आपको फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन होने के बाद में आपके सामने इस तरीके का एक फॉर्म ओपन होगा। इस फॉर्म के अंदर आपको अपनी पर्सनल जानकारी देनी है, यानी यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना बोर्ड यानी टेंथ क्लास जिस बोर्ड से आपने पास की है, फिर यहाँ पे रोल नंबर टेंथ के, स्कूल के कोड यानी आप वो स्कूल से प्राप्त कर सकते हैं। इसी तरीके की जो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है टेंथ की, ट्वेल्थ की, वो इसके अंदर आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के अंदर आपको दर्ज करनी है। अपनी संपूर्ण पर्सनल इन्फॉर्मेशन जैसे फादर्स नेम या फिर जो लोकेशन, एड्रेस वगैरह जितनी भी जानकारी इस फॉर्म में मांगी गई है सारी आपको इसमें दर्ज करनी है, यानी सिलेक्ट करनी है। और जो रेड मार्क है वो आपको भरने अनिवार्य है, यानी सिलेक्ट करना अनिवार्य है। तो संपूर्ण जानकारी भरने के बाद में यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक एसएमएस आता है जिसमें आपसे कहा जाता है कि एक बार आप इसे चेक कर दें, क्योंकि सबमिट होने के बाद आप इसे चेंज नहीं कर पाएंगे। इसके बाद में आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाता है। तो इस तरीके से आप इस योजना के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में आपके सामने एक डैशबोर्ड ओपन हो जाता है जहाँ पे आपको कई सारी सुविधाएं मिल जाती हैं। तो दोस्तों लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उम्मीद करेंगे जानकारी आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और आने वाले ऐसी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले ऐसी वीडियो आप तक पहुंचते रहे।